Hi, Vince Math, it must be Maths भाईयमिय, welcome again to the world of Maths भाईयमिय, तो स्वागत है आपका Maths के विधान, समविधान में, जिस तरह 40 है मैंने किया था, 40 episodes, 40 concepts, 40 concepts को मैंने रिरेट किया था, 40 character या 40 events के रमायन से, रामचरित मानस, actually, not the रमायन, उसी तरह ये जो Maths का विधान है, इसमें मैं सब करना चाहता हूँ, constitution समविधान से, समविधान में जितने भी important articles हैं, amendments हैं, जितने भी important points हैं, उसको मैं आपको बताऊँगा, and उसको मैं Maths के question और concept से relate करूँगा, तो मुझे को लगता है ये आप किसी भी exam को target कर रहे हो, आपके लिए best होगा, अगर आपने चालिशान नही आपको बताना चाहता हूँ, introduction, बहुत simple सा है, constitution of India is the supreme law, तो हम लोग जो बात करना चाहते हैं, supreme law, ये इंडिया में supreme law है, इसकी उपर कुछ भी नहीं है, बाकी जो भी है, इसको follow करती है, अगर मैं आपसे एक बात पूछना चाहूँ कि क्या आप सही काम कर रहे हो, या गलत काम कर रहे हो, क्या आपको ऐसा करना सही है, गलत है, कुछ भी सही और गलत नहीं होता है, एक word होता है क्या आप legally सही हो या legally गलत हो, अगर आप legally सही हो तो आप सही हो, legally wrong हो तो आप wrong हो, और यह सब मैंने लिखा है, that is a politics, court, structure, power, duties, government institutions, fundamental rights, directives, principles, duties, citizens, सब को ये क्या करता है, एक framework देता है, कि आपको किसके अंदर सही तरीके से काम करना है, तो चलिए, मैंना जैसा आपको बता है कि Supreme Law of India है introduction, तो maths में जो Supreme Law होता है, वो होता है remainder, बिना remainder कुछ भी आप नहीं निकाल सकते हो, आप कहीं divide करते हो, plus minus करते हो, मताप remaining निकालते हो, कितना बचता है, तो हम लिखा हुआ है, आगे मैं लिखना नहीं चाहूँगा, this one is a question in front of you, मैं चाहता हूँ कि आप वीडियो कीजे pause, और इस question को कीजे solve, I hope आपने वीडियो को pause किया होगा, 43 मतलब question है 2-70 को, आपने 43 से divide करने की कोशिस की होगी, बहुत लोग उने trident लगाया होगा, cyclicity लगाया आपको basic खूजना होता है, remainder Euclid सब कुछ plus minus 1 पर काम करता है, मैं अगर 2 by power 1 को 43 से divide करूँ, remainder 2 होगा, मुझको पता है, आपको ये करना होगा, आप हर एक चीज के पीछे Euclid लेमा ये सब नहीं लगा सकते है, क्योंकि आपके पास calculator नहीं होता है, 2 by power 4 आपका देता है, 2 cube आपका 8 देगा, 2 by power 64 जो आपका देगा, वो 16 देगा, 2 by power 5 जो होगा, वो आपका 32 होगा, मुझको पता है, 2 by power 64 होगा, 64 को 43 से कर मैं divide कर दूँ, मैं minus कर दूँँगा, तो यहाँ 64 minus 43 आपका यहाँ पर 1 हो जाएगा, यहाँ 21 होगा, यह मुझको नहीं दिया, 2 by power 7 जैसे ही आप निकालोगे, which one is nothing but 128, अगर आप 128 को 43 से divide करोगे, 3 जा करोगे, तो यह जगा 129 आपका remainder minus 1 हो जाएगा, remainder minus 1 हो जाएगा, मतलब आप एक ज्यादा हो जाओगे, तो आपको यह समझ मैना चाहिए, यह remainder minus 1 देता है, अगर कुछ basics question आपके एक जानक में दिखे, तो बहुत जादा उसके पीछे fight नहीं करना है, कौन सा theorem, कौन सा नहीं, remainder के सबसे toughest question, सबसे basic concept पे पूछे गए हैं, और पूछे जाते हैं, जैसे cat पे question था, 2 raised to 204 का last two digits, सबसे basic concept, there is no need कि हम कुछ और लगाए, आपने देखा क्या, 2 पे power 7 पे आपका remainder आ रहा है, minus 1, तो मैं लिख सकत इसी तरह आपके बहुत सारे questions आते रहेंगे, तो मैं आपसे point note करना चाहता हूँ, कि अगर remainder के questions आपको tough लगते हैं, certs वाले, तो प्रीज आप basic करके देख लो, कहीं न कहीं हो minus 1 देगा, नहीं तो बाकी भी अलग-लग theorems को हम discuss करेंगे in समविधान में, तो यह आपका zeroth episode है of maths का विधान, तो हम लोग मिलते रहेंगे almost daily या किसी दिन में एक से ज़्यादा maths के विधान को discuss करेंगे, आप channel पर बने रहें, सीखते रहें, लोगों को बताते रहें, अपना best देते रहें, God bless you, happy learning and bye-bye.